साथियों, आप सरसों का तेल और साग तो खाते ही होंगे, पर क्या आप जानते हैं कि ये सरसों के बीज भी कुदरत की किसी सौगात से कम नहीं होते। नमस्ते साथियों, स्वागत है आपका। लीजिए फिर से हाजिर हैं एक और रोचक विषय के साथ। साथियों, स्वाद में तड़का लगाने के लिए सरसों के बीज के इस्तेमाल से तो आप सब वाकिफ होंगे ही, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इससे कितनी बीमारियों को दूर किया जा सकता है? सरसों का नाम लेते ही दिमाग में सबसे पहले सरसों का तेल ही आता है या फिर सरसों का साग, लेकिन आज हम सरसों के तेल या साग की नहीं बल्कि सरसों के बीजों की बात कर रहे हैं, जो हर किचन का एक जरूरी हिस्सा होते ही हैं, क्योंकि सरसों के इन्हीं बीजों से स्वाद में तड़का लगता है। कई व्यंजनों में स्वाद जोड़ने के लिए सरसों के बीजों से तड़का लगाया जाता है। सरसों तीन तरह की होती है, सफेद, काली और पीली, जो आम तौर पर हर घर की रसोई में मौजूद होती ही होती है। सरसों के बीज के स्वाद के बारे में तो हम सब जानते ही हैं। दक्षिण भारत के हर व्यंजन में इनको भरपूर स्थान दिया ही जाता है। लेकिन साथियों, आज हम आपसे इनके स्वाद नहीं बल्कि इनके स्वास्थ्य वाले पहलू के बारे में बात करेंगे। सरसों के बीजों में बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही जरूरी माने जाते हैं। इनमें calcium, selenium, iron, phosphorus, magnesium और मैंगनीज जैसे खनिजों की प्रचुर मात्रा होती है। इसके साथ ही विटामिन बी, प्रोटीन और फाइबर की भी मात्रा खूब पाई जाती है। सरसों के बीज में फाइटोन्यूट्रिएंट्स भी होते हैं, जो एक तरह का एंटीऑक्सीडेंट है और यह हमें कैंसर से बचाते हैं, खासकर के इंटेस्टाइन से संबंधित कैंसर से। इनमें एंटी इन्फ्लैमेटरी गुण भी होते हैं, जो गठिया जैसी बीमारियों के साथ साथ त्वचा रोगों को भी नियंत्रण में रखते हैं। सरसों के बीज एंटी बैक्टीरियल, एंटी फंगल होने के कारण हमारे स्वास्थ्य को ठीक रखते हैं। चलिए संक्षेप में जानते हैं इनके कुछ फायदों के बारे में। पहला फायदा, अस्थमा में गुणकारी। सरसों के बीजों में मौजूद औषधीय गुण अस्थमा में फायदेमंद हो सकते हैं। एक अध्ययन के अनुसार सरसों के बीज में साइनपाइन नामक कार्बनिक यौगिक पाया जाता है, जो मांसपेशियों की सक्रियता और फेफड़ों की क्षमता को बढ़ाकर स्थिति के विपरीत कार्य को रोकने में मदद करता है।
दूसरा फायदा, माइग्रेन का खतरा कम करे। सरसों के बीजों में राइबोफ्लेविन नामक विटामिन मौजूद होता है, जो माइग्रेन के खतरे को कम कर सकता है। तीसरा फायदा, metabolism बूस्ट करे। डॉक्टर्स के मुताबिक सरसों के बीज पाचन क्रिया में मदद करते हैं और metabolism को बढ़ावा देते हैं। इससे कब्ज, डायरिया जैसी समस्या ठीक हो सकती है। चौथा फायदा, diabetes कंट्रोल करे। एक शोध में पाया गया है कि काली सरसों के बीजों में हाइपोग्लाइसेमिक और एंटी डायबिटिक गुण पाए जाते हैं, जो रक्त में मौजूद ग्लूकोज के स्तर को कम करने में मदद कर सकते हैं। सरसों के काले बीज टाइप 2 डायबिटीज की समस्या में आराम पहुंचाने का काम कर सकते हैं। पांचवां फायदा, दिल को स्वस्थ रखते हैं। अगर आप थोड़ा सा सरसों के बीजों को चबाकर खाते हैं तो इसे दिल का स्वास्थ्य ठीक और संतुलित रहता है। इससे आर्टरीज चौड़ी होती है, इनमें ब्लॉकेज नहीं होती, जिसके कारण हार्ट डिजीज जैसे हार्ट अटैक और कार्डियक अरेस्ट होने का खतरा कम हो जाता है। छठा फायदा, सर्दी जुकाम में मददगार। अगर सर्दी जुकाम है तो इन बीजों को चबाकर खाएं। यह सीने में कफ के कारण होने वाले congestion को भी कम कर देते हैं। सातवां फायदा, बुखार कम करे। बुखार कम नहीं हो रहा हो तो सरसों के बीजों को चबाकर खाना चाहिए। इनसे शरीर से पसीना निकलता है, जिससे बुखार धीरे धीरे कम होने लगता है। यह शरीर में मौजूद हानिकारक पदार्थों को भी बाहर निकालता है। आठवां फायदा, दाद और खुजली दूर करे। सरसों के बीजों से दाद, खाज, खुजली भी ठीक हो सकती है। सरसों के बीजों को पानी में फुला लें और इसे चबाकर खाएं। साथ ही आप इनका पेस्ट बनाकर दाद खुजली वाली जगह पर भी लगा सकते हैं। तो साथियों, ये थी सरसों के बीजों के फायदों की बात। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक तथा शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन्य रोचक विषय के साथ। Disclaimer: वीडियो में दी गई जानकारी केवल आपके सामान्य ज्ञान के लिए ही है, ये किसी प्रकार की चिकित्सकीय सलाह नहीं है। मानना या न मानना आपके विवेक पर निर्भर है। BR GK PEDIA किसी तथ्य की पुष्टि का दावा नहीं करता है। पुष्टिकरण के लिए किसी स्वास्थ्य विशेषज्ञ अथवा योग्य चिकित्सक से सलाह अवश्य ले लेनी चाहिए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। नमस्ते।